Surya Namaskar, जिस पर मुझे लगता है हमें बात जरूर करनी चाहिए। सबसे महत्वपूर्ण कहा जाता है Surya Namaskar. फायदे क्या Surya Namaskar के, अगर आप कर सके हमारे दर्शकों के लिए Surya Namaskar तो वो भी मैं चाहूंगी।
बिल्कुल बिल्कुल, मैं सब बिल्कुल बताऊंगी। मैं ये बताना चाहती हूँ कि Surya Namaskar एक बहुत अच्छी चीज़ है। किसी को भी जब योग की शुरुआत करनी है तो बहुत ही आसान तरीका है, Surya Namaskar से शुरू कर दे। उसके अंदर ही 12 आसन आ जाएंगे और सारा आपका पूरी टॉप टू बॉटम आपका पूरा का पूरा बॉडी का मूवमेंट आ जाता है। तो मैं चाहती हूँ कि हम सभी लोग एक साथ मिलकर Surya Namaskar करें।
बिल्कुल, सब लोग स्टूडियो में जितने भी वंदना और दोनों बाकी जो खास मेहमान हैं, हम सब Surya Namaskar एक बार ट्राई करेंगे और इसके महत्व को भी बताएंगे और समझेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल। सबसे पहले मैट के बिल्कुल आगे आ जाइए, आगे से शुरुआत करते हैं और अपने हाथों को पूरा नमस्कार मुद्रा में लेके आएंगे घुमा करके। अब हम सूर्य का ध्यान करेंगे, सूर्यदेव का ध्यान करेंगे, उनसे हमें ऊर्जा मिलती है। तो ओम सूर्याय नमः, इसी के साथ स्टार्ट। 2 back bending, 3 forward bending, Paschimottanasana, नीचे की तरफ जाएंगे। 4 वन लेग पीछे, 5 दोनों लेग पीछे, 6 में दोनों घुटने अपने हाथों के बीच में चेस्ट और चिन, इसको अष्टांग नमस्कार कहते हैं। इसमें हमारे 8 अंग नीचे की तरफ टच होते हैं। स्विंग करते हुए आप भुजंगासन में जाएंगे।
बिल्कुल, ये Surya Namaskar स्टूडियो में हमें एक्सपर्ट्स भी करके दिखा रहे हैं, लेकिन इन तस्वीरों को भी मैं थोड़ा सा एलैबोरेट कर देती हूँ।
8 हम लोग पर्वतासन में,
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देखिए डल झील के किनारे योग कर रहे हैं। आप जारी रखिए अपना yoga प्रिया जी।
9 वन लेग आगे,
पीएम मोदी की ये सीधी तस्वीरें, इससे पहले संबोधन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का हुआ और बेहद खूबसूरत तस्वीर, खूबसूरत नजारा डल झील का ये श्रीनगर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की भी यहीं पर मौजूदगी और अलग अलग योग आसन पीएम मोदी की ओर से किए जा रहे हैं।
दोनों लेग आगे।
इस वक्त प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक बड़ा संदेश देते हुए देखिए 10वां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस है और पिछले 10 सालों से 2015 से लेकर अभी तक सभी योग दिवस पर पीएम मोदी इसी तरह से योग करते हैं, लोगों के बीच योग करते हैं। डल झील का फिलहाल ये खूबसूरत नजारा और स्टूडियो में भी हमारे साथ एक्सपर्ट जो मौजूद हैं Surya Namaskar हमें कर कर दिखा रहे हैं और Surya Namaskar के महत्व को भी बताया जा रहा है, कितना जरूरी है Surya Namaskar करना, जिससे सीधे तौर पर आपका जो कनेक्शन है वो सूर्यदेव के साथ बनता है। 12 स्टेप्स में Surya Namaskar होता है, ऊपर से लेकर मस्तिष्क से लेकर नीचे पैर तक सभी जो शरीर के अंग हैं उनका इस्तेमाल Surya Namaskar में होता है।
बिल्कुल
और Surya Namaskar से फायदा जो शरीर को मिलता है, हमारे दिमाग की जो शांति है वो भी बहुत ज्यादा बढ़ती है। और ये तस्वीरें अब फिलहाल श्रीनगर से सीधी।
तो पूरा विश्व आज 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मना रहा है और प्रधानमंत्री मोदी इस वक्त श्रीनगर में हैं। योग दिवस के मौके पर देश दुनिया को उन्होंने संबोधित किया और अभी श्रीनगर में सामूहिक योग कार्यक्रम में वो शिरकत कर रहे हैं। इस वक्त योग आसन करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनके साथ जो तमाम लोग यहाँ पर मौजूद हैं वो एक साथ सामूहिक योग कर रहे हैं। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने योग के विषय में कई महत्वपूर्ण बातें कही हैं और खासतौर से जम्मू कश्मीर के लिए उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर योग साधना की भूमि है, इससे उत्पादकता और सहन शक्ति बढ़ती है, योग से नए अवसर पैदा हुए हैं, योग केवल विद्या नहीं बल्कि विज्ञान है, योग से एकाग्रता बढ़ती है। प्रधानमंत्री ने कहा कि योग पर अब रिसर्च हो रही है, योग टूरिज्म का भी एक नया ट्रेंड बन चुका है। वैश्विक नेता भी अब योग की बात कर रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने श्रीनगर से ये तमाम बातें योग को लेकर कही और ये भी कहा कि जिसे भी मौका मिलता है वो योग की चर्चा आजकल शुरू कर देता है और भारत ने पूरे विश्व को जगा दिया है। दुनिया भर से लोग ऑथेंटिक योग सीखने के लिए भारत आते हैं। आज पूरी दुनिया में योग करने वालों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। लोगों में योग के प्रति आकर्षण भी बढ़ा है। इसके साथ ही प्रधानमंत्री ने बताया कि योग दिवस लगातार नए रिकॉर्ड भी बना रहा है। पीएम मोदी ने कहा कि उन्होंने 2014 में संयुक्त राष्ट्र में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का प्रस्ताव रखा था। भारत के उस प्रस्ताव का 177 देशों ने समर्थन किया था, जो अपने आप में एक रिकॉर्ड था। तब से योग दिवस लगातार नए रिकॉर्ड बनाता जा रहा है। 2015 में दिल्ली में कर्तव्य पथ पर 35,000 लोगों ने एक साथ योग किया और प्रधानमंत्री मोदी ने इस बात का भी जिक्र किया है कि 10 साल की जो ये यात्रा रही वो ऐतिहासिक रही है और ये भी बताया कि कश्मीर आने का जो सौभाग्य उनको आज मिला है योग दिवस के मौके पर, वो बता रहे हैं कि कैसे वो खुद को ऊर्जावान महसूस कर रहे हैं। योग से जो शक्ति हमें मिलती है उसे वो महसूस कर रहे हैं और ये भी उन्होंने कहा कि देश के सभी लोगों से और दुनिया के कोने कोने में योग करने वालों को कश्मीर की धरती से योग दिवस की बधाई दी है प्रधानमंत्री ने। साथ ही ये भी बताया।
तृप्ता जी, मैं चाहूंगी इस आसन के बारे में आप बताएं, ये जो फिलहाल तस्वीरों में चल रहा है ताड़ आसन, इसके फायदे क्या मैम?
हमारी स्पाइन स्ट्रेट होती है और पूरी बॉडी के एक एक अंग जो है वो खुल जाते हैं, आपके पूरा स्ट्रेच मिलता है और लंग्स का एक्सपेंशन होने से आपके ब्रीदिंग और ज़्यादा आप ऑक्सीजन अंदर ले सकते हैं और ज़्यादा टॉक्सिन को बाहर निकाल सकते हैं। और ताड़ासन के और भी बहुत फ़ायदे हैं। जो छोटे छोटे कद के लोग हैं उनका कद बढ़ाने के लिए भी काम आता है। बचपन में अगर ये कराया जाए तो बचपन में बच्चों की हाइट और भी लंबी हो सकती है। अगर आप रोज़
अच्छा, बच्चों की तो इससे हाइट बढ़ती है, लेकिन अगर हमारी उम्र के लोग करेंगे तो क्या हमारी हाइट भी बढ़ेगी इससे? <laughs>
देखिए, हाइट एक सर्टन एज तक ही बढ़ती है, पर अगर बचपन में अगर कराया जाए तो छोटे बच्चे जो लगता है कि इनकी हाइट नहीं बढ़ेगी वो उनकी हाइट ज़रूर बढ़ती है।
अच्छा, ताड़ासन का जिक्र चूंकि हम कर रहे हैं प्रिया, मैं चाहूंगी वृक्षासन भी कुछ इसी तरह का आसन होता है,
हम जी
बिल्कुल,
उसके बारे में भी बताइए। उसमें शायद एक पैर ऐसे रख के और फिर यूं।
एक पैर फोल्ड करके हम उसको परफॉर्म करेंगे। एक पैर फोल्ड करके ऐसे लगाएंगे और हाथों को ऊपर करेंगे। इससे भी हमारी स्पाइन स्ट्रेच होती है, स्पाइन स्ट्रेंथन होती है। क्योंकि हम वन लेग पर हैं तो आप सोचिए हमारी लेग की स्ट्रेंथनिंग हो रही है। ऑब्वियसली आप वन लेग पर स्टैंड कर रहे हैं तो आपकी लेग की कितनी स्ट्रेंथ आ रही होगी। हमारी लेग की स्ट्रेंथनिंग होती है, बैलेंसिंग बनती है, और जब हम बच्चों को कराते हैं तो उनका फोकस बढ़ता है।
अच्छा, इसका क्या दिमाग से भी इस, चूंकि हम इस पर मेडिटेशन कर रहे हैं, ध्यान लग रहा है, अच्छा मुझे 40 से 45 सेकंड हो गए हैं इसको किए हुए, तो मतलब मैं अच्छा कर रही हूँ।
बिल्कुल, बहुत, बिल्कुल बिल्कुल, आपका ध्यान बहुत अच्छा है। मतलब आपका जो एकाग्रता हम करते हैं ना, कंसंट्रेशन, this is that. अब हम बच्चों को भी ये सिखाते हैं कि आप वृक्षासन जरूर करें। क्यों? क्योंकि जब हम बैलेंस पोज बना रहे होते हैं,
प्रिया जी, अभी जो प्रधानमंत्री एक्सरसाइज कर रहे हैं उसके बारे में भी जरा आप बताते रहें साथ साथ।
हाँ सॉरी,
अभी तस्वीरें जब आएंगी वहां पर जो जो आसन चल रहे हैं उनके बारे में लगातार हम अपने एक्सपर्ट्स के साथ पूछ रहे हैं।
प्रधानमंत्री जो, हाँ।
इससे पहले ताड़ आसन किया था और अब वृक्ष आसन देखिए मैं भी कर रही हूँ एक्सपर्ट्स के साथ आज स्टूडियो में। मैं और वंदना रोजाना आप खबरें सुनते हैं हमसे, और आज स्टूडियो में हम अपने दर्शकों के लिए अपने एक्सपर्ट्स के साथ आसन भी अलग अलग कर रहे हैं। वृक्ष आसन फिलहाल, और अभी जो तस्वीरों में जो श्रीनगर में चल रहा है इस आसन के बारे में आप बताइए। बैठकर हम भी इसको ही करते हैं और आप इसके बारे में बताइएगा।
कौन सा कर रहे हैं?
ये बटरफ्लाई पोज कर रहे हैं। आप दोनों पैरों को अपने पास लेके आए और ये मूवमेंट करें।
तितली आसन।
ये एक आसन ऐसा है जिससे कई सारी डिजीज सॉल्व हो जाती है। स्पेशली जैसे आजकल लाइफ स्टाइल जो डिजीज़ चल रही हैं, जैसे PCOD में मदद करता है, फर्टिलिटी का प्रॉब्लम आजकल चल रहा है, जो भी आपकी रोज़मर्रा के जीवन में जो आजकल लाइफ स्टाइल की वजह से जो डिजीज़ हो रही है महिलाओं को, उसमें ये बहुत कारगर है, बहुत ज़्यादा। इससे आपका हिप ओपनिंग होती है, फ्लेक्सिबिलिटी इंक्रीज होती है, स्पाइन स्ट्रेंथ होती है और साथ ही में हमारा पेल्विक फ्लोर मसल्स की स्ट्रेंथनिंग होती है।
तो बटरफ्लाई हम भी स्टूडियो में कर रहे हैं, वहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ओर से भी बटरफ्लाई आसन किया जा रहा है। और अब ये वाला आसन, तृप्ता जी, ये कौन सा आसन है मैम?
ये कोणासन का ही एक बेसिक है। आराम से आप बैठे हुए हैं और पीछे गर्दन को स्ट्रेच कर रहे हैं, चेस्ट ओपनिंग हो रही है, शोल्डर्स को स्ट्रेंथन कर रहा है, एल्बोज को स्ट्रेंथन कर रहा है और रिलैक्सेशन भी है इसमें।
बिल्कुल, तो देखिए एक एक कर सभी आसन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ओर से भी वहां पर किए जा रहे हैं। श्रीनगर से ये सीधी तस्वीरें आप देख रहे हैं और स्टूडियो में हमारे साथ जो एक्सपर्ट्स मौजूद हैं वो भी हमें इन सभी आसन के बारे में जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस वक्त योगासन कर रहे हैं, योगाभ्यास कर रहे हैं, वो स्टूडियो में भी हमारे साथ जो खास एक्सपर्ट्स हैं वो कर रहे हैं और हम भी उनके साथ ये सभी आसन एक एक कर परफॉर्म कर रहे हैं। और पीसीओडी को लेकर आपने मुझे प्रिया बताया था जब इससे पहले हमने बटरफ्लाई किया था कि पीसीओडी में बहुत ज्यादा मदद मिलती है। आजकल बहुत कॉमन समस्या है, मेरे ख्याल से 60 to 70% लड़कियां ऐसी जो कि पीसीओडी का शिकार हैं।
बहुत बहुत
पीसीओडी के लिए बटरफ्लाई के अलावा और कौन सी एक्सरसाइज करें?
बिल्कुल। आजकल every third girl have PCOD, क्योंकि एक लाइफस्टाइल डिजीज़ है, क्योंकि हमारी रोज़मर्रा की जो हम खान पीन कर रहे हैं, जैसा जीवन हम व्यतीत कर रहे हैं सुबह से लेकर रात तक की दिनचर्या, उसकी वजह से हमें पीसीओडी होता है। अब पीसीओडी में एक आपका बटरफ्लाई पोज है और दूसरा एक बहुत इंपॉर्टेंट आसन है चक्की चलाना आसन। इसको आगे की तरफ से रोटेट करेंगे और पहले क्लॉकवाइज आप 5 टाइम्स करेंगे। पूरा अपना आपका जो हिप एरिया है उसको फुली रोटेट करेंगे, ग्राइंडिंग है ना, पूरा 5 टाइम्स करके, और उसके बाद अब एंटी क्लॉकवाइज।
अब एंटी क्लॉकवाइज करेंगे हम इसे।
यस, अब पीछे जाइए और अच्छे से एल्बो को स्ट्रेट रखिए। एल्बो को स्ट्रेट रखते हुए पीछे की तरफ भी जाइए, आगे भी आइए। ये भी एक बहुत अच्छा आसन है जो कि हमको हेल्प करता है पीसीओडी में। इसके अलावा धनुरासन जो बहुत बहुत अच्छा इसमें कारगर रहा है, धनुरासन हम कर सकते हैं।
धनुरासन कैसे करेंगे?
बिल्कुल आप पेट के बल लेटेंगे
मेरे को वॉशरूम जाना है।
और पीछे से अपने पैरों को पकड़ेंगे। आप बहुत सुंदर। ब्रीद इन एंड आउट करते रहिए, स्ट्रेच दीजिए, बहुत बढ़िया। इससे हमारी स्पाइन की फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ती है, स्ट्रेंथ बढ़ती है।
ये धनुरासन। अच्छा, तस्वीरों में जो चल रहा है ज्योति जी, ये कौन सा आसन है?
इससे क्या फायदे?
मैम ये शोल्डर्स के लिए है, इसको हम गौमुख आसन कहते हैं।
शायद हाथ ऐसे करके,
ये आपके लंग्स के लिए, आपके चेस्ट के लिए और आपके शोल्डर्स की फ्लेक्सिबिलिटी के लिए है।
बिल्कुल। तो देखिए कंधों के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो आसन कर रहे हैं, इससे पहले हमने भी इसे ट्राई किया था।
बिल्कुल, ये शोल्डर का स्ट्रेच दे रहे हैं, इससे हमारा चेस्ट भी ओपन होती है और शोल्डर का भी स्ट्रेच मिल रहा है।
इससे पहले हमने जिक्र किया था वंदना की बैक पेन चूंकि बहुत कॉमन प्रॉब्लम है, इसके अलावा नेक में, कंधों में, शोल्डर्स में जो पेन होता है हमारे, उसके लिए ये आसन जो प्रधानमंत्री की ओर से इससे पहले किया गया और अब दूसरे आसन पर प्रधानमंत्री भी चले गए। हम भी दूसरा आसन करते हैं पीसीओडी का, इससे पहले हमने जिक्र किया। देखिए सुबह सवेरे से महा कवरेज आप India News पर देख रहे हैं और हमने स्ट्रेस से लेकर लाइफस्टाइल कैसे बेहतर हो, बच्चों का जो स्क्रीन टाइम है उसे कम करने के लिए कौन सा आसन करें, stress, depression, diabetes, blood pressure, तमाम अलग अलग जो बेसिक प्रॉब्लम्स आजकल बन चुकी हैं उन सभी के बारे में हम एक्सपर्ट्स के साथ चर्चा कर रहे हैं। नरेंद्र मोदी की जो तस्वीरें आप देख रहे हैं उसमें पीएम मोदी की ओर से जो जो आसन किए जा रहे हैं उनके बारे में भी हम अपने एक्सपर्ट से पूछ रहे हैं। और ये फिलहाल shoulder rotation, clockwise, anti clockwise. Priya, इसके फायदे क्या?
नेक रोटेशन हमारा सबसे पहले तो वार्म अप है एक स्पाइन का, आपकी सर्वाइकल स्पाइन का, बेसिकली ऊपर के एरिया का, जिससे हमारी बॉडी में कोई इंजरी नहीं होती है, ताकि आप अगर शीर्ष आसन या कोई भी और आसन लगाने जा रहे हैं तो उसके लिए आपको वार्म अप मिलेगा। बाकी सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस मेडिकल कंडीशन, उसमें आपका बहुत यूजफुल है ये आसन। नेक के तो सारे ये स्टार्टिंग है और ये बहुत बेसिक और बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम जब स्क्रीन टाइम की बात कर रहे हैं तो आंखों को ही नहीं हमारी गर्दन को बहुत ज़्यादा जोर में रहना पड़ रहा है।
अच्छा, जरूरी है कि इसके लिए आपको खड़े रहना है, स्टैंडिंग पोजीशन हो, बैठकर आराम से?
नहीं नहीं नहीं, आपकी सिर्फ स्पाइन सीधी रहनी चाहिए, स्पाइन सीधी रहनी चाहिए। आप ये बैठ कर भी आप ये वाले सारे नेक के सारी एक्सरसाइजेस कर सकते हैं।
स्ट्रेचिंग के लिए और क्या एक्सरसाइज हो सकती है प्रिया जी?
सर्वाइकल के लिए हम लोग सर्वाइकल के लिए और एक्सरसाइज भी बता सकते हैं, जैसे कि जो मेन, अगर आप सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस कंडीशन को लेंगे तो हमको अपने दोनों हाथों को ऐसे आप माथे पर लगाइए और अब अपनी नेक से आगे की तरफ प्रेशर लगाइए और हाथ से रोकें उसको आगे जाने से। इसको आइसोमेट्रिक एक्सरसाइज है ये, जैसे कि इसमें कोई एक्शन नहीं देखेगा लेकिन इंटरनल प्रेशर पड़ता है। अब यही चीज़ आप पीछे की तरफ करें, अब सेम जोर आप पीछे की तरफ लगाएं और हाथ से रोकें दो तरफ। अब ऐसे ही आप एक तरफ और करेंगे, इस तरफ जाने दें और हाथ से रोकें।
ऐसे ही सेम। ये चार जो मेन एक्सरसाइज मैंने आपको बताई है, फॉरवर्ड, बैक साइड से और दोनों तरफ से, ये इतनी इंपॉर्टेंट है कि अगर आप एक दिन में 3 बार इसको करेंगे तो आपका सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस,
सर्वाइकल की आपने प्रिया एक्सरसाइज बताई। तृप्ति जी, मैं चाहूंगी आप जो ये तस्वीरें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की आ रही हैं, अभी फिलहाल कौन सा आसन चल रहा है और ये किस चीज के लिए बेहतर है, कमर के लिए क्या ये बेहतर रहेगा? आप भी करके दिखाएंगे मैम इसे?
हाँ जी, ये कंधरा आसन कर रहे हैं ये लोग, ब्रिज या सेतुबंध आसन भी बोलते हैं इसको।
ब्रिज पोज, सेतु बंध।
इसके लिए आपकी स्पाइन तो फ्लेक्सिबल होती ही है, बाकी शियाटिका जिन लोगों को रहता है, शियाटिका पेन उससे ठीक होता है।
सेतु बंद आसन।
और बाकी नर्वस सिस्टम के लिए बहुत अच्छा, लंग्स के लिए बहुत अच्छा है। आपका ब्रेन मसल्स को भी स्ट्रेंथन करता है ये। ब्रेन मसल्स को ज़्यादा ब्लड सर्कुलेशन होता है तो आप मेमोरी के लिए भी अच्छा है। इवन थायराइड के लिए it's very good.